असलाम अलीकेम। मैं हूँ अद्दान नजीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एडीजोन। इकाउमनस वेबसाइट पे ये किसी भी साइट पे उसके नेविगेशन सिस्टम का स्ट्रॉंग होना बहुत द्रूरी है। नेविगेशन सिस्टम हम कहते है एक दूसरी कोड़िक तर जो प्रसीजर हमें लेके जाता है उसको हम नेविगेशन कहते हैं। आज हमारा टपिक है जी हम मैनीूस कैसे क्रीट करते हैं। तो आए बगए टाइम्स आया कि हम चलते हैं अपने मेन्यूस के लेक्चर की तरफ Shopify उपन करेंगे उसका administrative panel जो है उसको admin panel को उपन किया फिर हम online store पे क्लिक करेंगे और ये navigation system इसको हम क्लिएट करेंगे जब हम navigation को क्लिक करेंगे तो हमारे पास दो चनाजेंगी मेन्यूस की इसके लावा मेन्यूस मिलती है इसमेन्यूस एड्ड मेन्यूस एंटाइली डिफ्रेंटीज है एक डिफ्रेंट प्रॉडट्ट है कोई भी जो डिफ्र है वो अपनी रिएट करना चाहता है तो उसको Shopify के अंदर ये एक थर्ड अप्चन दी हुई है यहां पे वो अपने इंडिपेंडेंट मेन्यूस को प्रेट कर सकते हैं यह हमारा आज का टॉपिक नहीं है हमारा टॉपिक है इनको हम सौट कर लेते हैं लाव लेट स्टार्ट विफ्र मेन्यू में यहां पे क्लिक किया यहां लड़ी हमारे पास कुछ मैन्यूस बने हुए हैं हम इनको टॉप्री डिलीट करेंगे और नए बनाने सिखेंगे यह हमने इसको डिलीट किया है रिनोव डेन केटलेग रिमूव अब हमारे पास हूं आसे यह निए हमारे पास थीन अप्चन आपशन हैं इसको हम सेप करते हैं और अपने थीङ के उपर देखते आं कि हमारे थीम पे या कसे लुक लाइक है यह देखें जी, Home, Content, About Us, यह हमारे Team Menu है, अब यहाँ पे हमने अपने फ़र्दवर Menus को Create करना है, जबारा हम Navigation में गए, Online Store पे क्लिक किया, फिर Navigation, then Main Menu, Main Menu में गए, यह हमारे आगया, यहाँ पे Add Menu है, इसको हम क्लिक करेंगे, Add Menu आइटम पे क्लिक किया, यह हमें यहाँ पे लिया है, कि आप जो Menu बनाना चाहते हैं, इसका माम क्या है, हम कहते हैं, जी हमारा पहला Menu है, Catalog, यह हमारा Menu है, इस पे हम Collections को Select करेंगे, All Collection हमारी Catalog में हम किया, फिर हम next menu बनाएंगे, add menu, हम कहते हैं अदि हमारा next menu है men wears, यह हमारा यहां पे आई, यहां पे हमने collection को select किया, collection already मैं इसके ओपर detail video बना चुका हूँ, आज दोबारा इसको explain करने की ज़रूद नहीं है, यह हम collection में के, यहां पे हम men wear, यह हमने collection बनाई हुए, यहां पे हमने इसको add कर लिया, then हम एक third menu create करेंगे, दुबारा है, यहां पे किया जी, female jeans, यहां पे फिर collection में के, यह हमारी female jeans यहां पे आजी, add किया, फिर हम further दो menus और बनाएंगे, एक बनाएंगे हम summer collections, इसको tab किया है, collection, हमारा summer collection यह बना हुआ है, add कर लिया, फिर दुबारा add menu में के, winter, मैं नहीं हूं आज दमाग में फसा हुआ है, winter collections, यहां पे हम गे collections, यह हमने winter collection को select कर लिया, एड कर लिया, इसको हमने सेव कर लिया, now again, we will go on our team, then we have to go on customization, customize पेगे, अब हम इसको एक दफ़ा refresh कर लेंगे, refresh किया, बाद रुकार ये problem करता है, ये हमारे सारे menus आगे, ठीक है, एक हमारा मैं करने का ये method है, हम further दो method जो हम discuss करेंगे, वो कैसे करेंगे, जी हम यहाँ पे exit करेंगे, first of all मैं एक और चीज़ आपको बता दू, हम दुबारा navigation करेंगे, अब देखें जी कि हमने menus create कर ली, अब हम चाहते हैं कि हमारी catalog है, जिसके अंदर तमाम हमारी products हैं, उस catalog के अंदर further हमारे menus आएं, ना कि वो इतना ज्यादा हमारी रस्ता पर दे, उसका simple सा त्रीक है, यह catalog है हमारी, यह catalog के अंदर men wears है, हमने men wears को पकड़ा है, यह six dots से यह दर खरती है, अब यह catalog का sub menu बन गया men wears, अब हम इससी तरह females jeans है, इस को लग के नहीं चले के आएंगे और इस लागेश होड़ोंगे, अब females जो हमारा menu बना था, वो sub menu बन गया catalog का, अब हम चाहते है हमारे summer collection जो है हमारे men's wears के अंदर आए, हमारी men wears के अंदर आए, हमारी menu आए, sub menu आएगे, फर्दर उसका sub menu बनाएगा, यह देखेंजी let's try men पे गए, यह अब देखें, men का फर्दर उसके sub collection बना दिया summer collection, इसी तरह winter पे हम जाएंगे, winter को भी इदर शिप्रेंगे और men's के अंदर जांकी इदर हम इसको drag and drop कर देंगे, अब दोबारा देखेंजी, हमने सर्थ से पहले, headlock का menu बनाया, फिर हमने man mode का बनाया, फिर female jeans का बनाया, फिर हमने summer collection बनाया और winter collection बनाया, then हमने उनको display करके देखा, तो हम कैसे मज़र आ रहे थे, फिर हमने decide किया कि हमारा जो headlock है, वो खुब्सोर लग्या चाहिए, उसके लिए हमने इनको sub menu बना दी, कैसे men wear था, उसको हमने drag किया, और उसके नीचे cutler के नीचे जाके उसको drop कर दिया, ठीक्या जी, जिस तरह हमने men wear के नीचे sub winter collection, summer collection बनाया है, इसे तरह हम female jeans को save करेंगे, we will go on our theme, then we have to go on customize, यह आ गया है, यह देखेंजी, हमने यह catalog बनाया था, यहाँ पर यह हमने click किया, यह हमारा आ गया, men wears उसमें winter, then summer collection, यहां तक हमारी menus, किस तरह create होनी है, वो एक logic आपको मैंने दे दिया, अब हम देखते हैं कि इनको display कैसे करना हमने, चीक है जी, उसके लिए हम तो बारा से start करते हैं, कि इनको हमने कैसे customize करना है, हम यह customize पर, फिर हम गे अपने header पर, header पर हमारे menu है, यह दिखिए menu, यह desktop mirror type, सबसे पहले हम drop down को select करेंगे, उसको save करेंगे, अब हम देखत हैं कि जब हमने drop down को select किया, तो हमारे menu कैसे नज़र आएंगे, यह देखिए, यह हमारे menu की इस तरह नज़र आए, menu is further send menu, यह इस तरह करेंगे, अब से पहले हमने देखा था, कि जब हमने सारे menu पीड किये थे, तो हमारे जो header section है, उसके अंदर एक रस सफ और गया था, आए उसको mega menu select करते हैं, इसको save करते हैं, और अब हम देखते हैं, यह देखें, अब हमारा menu कैसे नज़र आ रहे हैं, अब आपको मैं एक side देखता हूँ, pioneer की, यह देखें, pioneer ने भी अपना यह menu बनाया हुआ है, यह mega menu की तरह बनाया हुआ हुआ, ठीक है, उसी तरह हम अब हम देखते हैं जी, एक outside को देखते हैं, यह हमारे बॉटन तरह के उपर menu बने हुए, ऐसे menu भी बनाया जा सकते हैं, बहुत easy है, जस्ट आपको एक concept देने की ज़रूरती है, आज का हमारा topic के हम navigation यह menu कैसे clear करते हैं, हमेशा की तरह आपस request है, आप सब का बहुत शुक् करते हैं, हमेशा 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 करते हैं, हमे